दोस्तों, ये सामने आप जो एक खूबसूरत सा घर देख रहे हैं, यह भारत के सबसे सुप्रसिद्ध गायक किशोर कुमार जी का बंगला, जो कि इनके बंगले का नाम है गौरी कुंज। बड़े अक्षर में आपको लिखा हुआ भी नजर आएगा। और किशोर कुमार जी के बंगले के ऊपर से देखिए ये एरोप्लेन जो है गुजर रही है, क्योंकि पास में ही जो है एयरपोर्ट भी है। और दोस्तों, किशोर कुमार जी के बंगले के एक हिस्से में virat kohli का जो है रेस्टोरेंट है वन एट, वो भी खुला हुआ है, देख सकते हैं, आपको लिखा हुआ नजर आएगा वन एट। दोस्तों, आज के इस वीडियो आपको किशोर कुमार जी का घर तो दिखाऊंगा ही कि उनका घर mumbai की किस लोकेशन पर है, कैसा दिखता है, अभी उनके घर में कौन कौन रहते हैं, और साथ में उनके फिल्मी करियर, उनके लाइफ के बारे में भी बात करने वाला हूं। क्योंकि दोस्तों, किशोर कुमार जी जो है चार शादियां क्यों किए थे और उनके नाम पे जो बहुत सारा ऐसा रिकॉर्ड है ना जो आज भी नहीं टूट पाया है, तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। तो वीडियो आप लास्ट तक देखिए, चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए दोस्तों, बिना देरी के फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि किशोर कुमार जी का घर जो है mumbai की किस एरिया में है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, किशोर कुमार जी का घर mumbai के जुहू एरिया में स्थित है। और दोस्तों, अब जैसे जुहू तारा रोड पे आएंगे ना, तो ये सामने देखिए जुहू तारा रोड है और आगे की तरफ ये जुहू बीच हो गया जाने का रास्ता, यहाँ से भी जा सकते हो। ठीक इसके आगे देखिए ये है स्वर्गीय किशोर कुमार गांगुली मार्ग, और किशोर कुमार जी के नाम पे ही जो इस रोड का नाम भी रखा गया है। और सामने देख सकते हैं किशोर कुमार बंगला, जो कि उनके बंगले का नाम है गौरी कुंज, वो आपको जो है देखने को मिलेगा। और जुहू में बहुत सारे सेलिब्रिटी का घर है। किशोर कुमार जी अब इस दुनिया में रहे नहीं, लेकिन उनके जो दो बेटे हैं ना, अमित कुमार और सुमित कुमार, वो फिलहाल इस बंगले में रहते हैं। और इसी बंगले का जो है गौरी कुंज का एक हिस्सा जो कि virat kohli ने जो है वो अभी रेंट पे लिए हुए हैं। अभी देख सकते हैं कि इसमें वन एट जो है रेस्टोरेंट, virat kohli का रेस्टोरेंट वो खुला हुआ है। दोस्तों, किशोर कुमार हिंदी फिल्मों के महान गायक, अभिनेता, निर्माता और स्क्रीन राइटर थे। वो भारत के सबसे प्रसिद्ध गायकों में से एक माने जाते थे। वो महान अभिनेता किशोर कुमार के भाई थे। किशोर कुमार ने हिंदी भाषा के अलावा बंगाली, मराठी, कन्नड़, असमी, मलयालम, भोजपुरी, उड़िया और उर्दू भाषा में कई सारे गाने भी गाए हैं। किशोर कुमार को सर्वश्रेष्ठ पार्श्व गायक के लिए कुल जो है आठ बार फिल्म फेयर अवार्ड से नवाजा जा चुका है। हिंदी सिनेमा में किशोर कुमार पुरस्कार भी जोड़ा गया, जिसका योगदान मध्य मध्य प्रदेश सरकार ने किया था। दोस्तों, किशोर कुमार का जन्म चार अगस्त उन्नीस सौ उनतीस को मध्य प्रदेश में खंडवा शहर में हुआ था। किशोर कुमार हमेशा से ही अपनी जन्मभूमि के प्रति गर्व किया करते थे। किशोर कुमार की शिक्षा इंदौर के एक क्रिश्चियन कॉलेज में हुई थी। किशोर कुमार ने चार बार शादियां की थी। पहली शादी उन्नीस सौ पचास में बंगाली गायिका रुमा घोष से हुई। यह शादी उन्नीस सौ अंठावन तक चली। इसके बाद उन्नीस सौ साठ में किशोर कुमार ने अभिनेत्री मधुबाला से शादी की थी। किशोर की यह शादी जो है मधुबाला की मृत्यु के साथ ही उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में खत्म हो गई। वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में किशोर कुमार ने तीसरी शादी योगिता बाली से की। यह शादी जो है उन्नीस सौ अठहत्तर तक चली। लेना चंद्राकर के साथ किशोर कुमार की ये चौथी शादी थी। दोस्तों, फिल्मी करियर के बारे में अगर बात करूँ तो किशोर कुमार के फिल्मी करियर की शुरुआत जो है एक अभिनेता के रूप में उन्नीस सौ छियालीस को फिल्म शिकारी से हुई थी।
वर्ष 1948 ईस्वी में रिलीज हुई फिल्म जिद्दी के लिए किशोर कुमार को पहली बार गाने का मौका मिला था। यह फिल्म तो हिट हुई, लेकिन किशोर कुमार को इस फिल्म से ज़्यादा पहचान नहीं मिल सकी और किशोर कुमार जो है फिर कभी भी पीछे मुड़ के नहीं देखे और आगे जो है मेहनत करते रहे और अपना नाम जो है वो बढ़ाते गए। दोस्तों जानकारी के लिए आप सबको बता दूं कि किशोर कुमार ने अपनी फिल्मी करियर में सबसे ज़्यादा गाने जो है राजेश खन्ना के लिए गाए हैं। किशोर कुमार ने कुल जो है उन बिरानवे फिल्मों में राजेश खन्ना पर करीब 245 गाने गाए हैं, जो कि एक गायक अभिनेता के लिए आज भी एक रिकॉर्ड जो है बना हुआ है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं यह वीडियो आप सबको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।